नमस्कार साथियों, Baby Health Guide में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज मैं आप सभी को बताऊंगी बच्चों की हाइट बढ़ाने के उपाय। तो साथियों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। साथियों, अक्सर बच्चों की हाइट ना बढ़ने पर मां-बाप परेशान रहते हैं और वह ऐसा देखकर हाइट बढ़ाने के लिए डॉक्टर से बताए गए मेडिसिन यूज़ करते हैं, जो बाद में बच्चे की सेहत पर बुरा असर डालती है। आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी जिसके सेवन से बच्चे की हाइट बढ़ेगी और साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। तो साथियों, पहली बात, बच्चे की लंबाई बढ़ाने के लिए अंडा खिलाएं, क्योंकि अंडे में भरपूर मात्रा में प्रोटीन और विटामिन पाया जाता है। यदि रोज़ाना एक अंडा बच्चे को खिलाएंगे तो बच्चे की लंबाई बढ़ने लगेगी। दूसरा है साथियों सोयाबीन। सोयाबीन बच्चे के शारीरिक विकास के लिए लाभदायक होता है। इससे बच्चे की हड्डियां और मांसपेशियां मजबूत होती है। पर सोयाबीन बच्चों को रोज़ ना खिलाएं। बच्चे को सोयाबीन हफ्ते में दो से तीन दिन खिलाएं। यदि इसका सेवन रोज करेंगे तो ये नुकसान पहुंचा सकता है। तीसरी चीज़ है साथियों चिकन। साथियों, बच्चों को चिकन खिलाने से उनकी हड्डियों का विकास होगा। बच्चे की हाइट बढ़ने के लिए बच्चे के खाने में हफ्ते में दो से तीन दिन चिकन जरूर शामिल करें। चौथा साथियों दूध। दूध में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। रोज़ाना बच्चे को रात को सोने से पहले एक गिलास दूध अवश्य पिलाएं। इससे हड्डियां मजबूत होगी और हाइट बढ़ाने में मदद करेगा। पांचवा साथियों पालक। पालक में साथियों आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यदि बच्चे को पालक का सेवन रोज कराएंगे तो ये हाइट बढ़ाने के लिए कारगर होगा। बच्चा यदि पालक ना खाए तो उसे दाल में मिलाकर बनाएं, जिससे बच्चा आसानी से खा सके।
तो साथियों, आज की वीडियो मेरी यहीं समाप्त होती है। आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके किसी भी परेशानी का हल जान सकते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।